Hello everyone, MP police constable result जो है आज या कल तक में डेफिनेटली आ जाए। कारण ये है कि जो रिजल्ट में सबसे बड़ी दिक्कत आ रही थी वो थी ओबीसी रिजर्वेशन, जिसको लेकर संशय बना हुआ था कि अब क्या किया जाए, तो उस चीज़ को सॉर्ट आउट किया गया है। जिस प्रकार एमपी पीएससी में रिजल्ट घोषित किया जाता है, उसी प्रकार एमपी पुलिस में भी जो है रिजल्ट घोषित किया जाएगा। मतलब टोटल सीट का 113 परसेंट पोस्टों का रिजल्ट आएगा। मतलब ये मान के चलिए कि लगभग सीटों की संख्या 8000 मान ली जाएगी और जो रिजल्ट है उसका सात से आठ गुना, मतलब पचास से साठ हज़ार लोगों का जो है एग्ज़ाम जो है निकलने वाला है। सत्तर हज़ार तक भी जा सकता है, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनका सेम सेम कट ऑफ रहता है। दूसरा ये समझिए कि फिजिकल के भी फिफ्टी परसेंट जो है मार्क्स जुड़ेंगे, तो एक सौ तेरह फीसदी पर रिजल्ट बनेगा। ठीक है, एक रहेगा आपका मुख्य भाग जिसको ये माना जाएगा, इनको अभी चयन कर दिया जाएगा, जो 87 परसेंट वाले होंगे इनको ज्वाइनिंग दे दी जाएगी। और जो 13 परसेंट की दो दो कैटेगरियाँ बनेगी, एक जनरल के लिए एक ओबीसी के लिए, जो हाई कोर्ट का डिसीजन होगा उस आधार पर उनकी ज्वाइनिंग मिले। मतलब ये तेरह परसेंट पोस्ट लगभग नौ सौ बहत्तर पोस्ट जो है ना होल्ड पे रहेंगे। ठीक है, अब अगर हम कट ऑफ की बात करें तो आपको पता ही होगा फिजिकल के मार्क्स जो है फिफ्टी परसेंट जुड़ने वाले हैं, तो रिटर्न में संभवतः जो है ना कट ऑफ वो काफ़ी कम जाएगा। तो सबसे पहले अगर एसटी की बात करें तो एसटी अगर अभी आप 45 नंबर के आसपास हैं, श्योर रहिए, डेफिनेटली दौड़ने का मौका मिलेगा। जो एससी कैटेगरी में है वो लगभग पचासी में मेल की बात कर रहा हूँ। जो ओबीसी और ईडब्ल्यूएस का है, ठीक है, वो लगभग पचपन से साठ के आसपास दौड़ने का मौका मिल जाएगा। और जो यूआर कैटेगरी का है, अगर उसने पैंसठ के अप्रॉक्स स्कोर किया हुआ है तो डेफिनेटली उसको दौड़ने का मौका मिलेगा। मतलब क्यों? क्योंकि लगभग पचास से साठ हज़ार लोगों का जो है पहला स्टेज क्लियर होने वाला है। हाँ, ये ज़रूर हो सकता है कि जब आप फाइनल में जाएं तो ये कट ऑफ आगे पीछे हो जाए, क्योंकि पहली बार आप देख रहे हैं कितने समय में आपने दौड़ा, कितनी दूरी तक आपने गोला फेंका है, किस ऊंचाई को आपने कूदा है, इन सभी चीज़ों पे कट ऑफ बनेगा। लेकिन अगर ओवरऑल हम कहें, जो बंदा भी वैसे एक दो दिन के अंदर रिजल्ट आ ही जाना है तो ज़्यादा कट ऑफ पे बात ना करें, लेकिन आप जो है ना निश्चिंत रहिए कि कट ऑफ काफ़ी कम जाएगा। आप लोगों के क्या विचार हैं कमेंट में ज़रूर बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you, bye.